Welcome to Vehicle India channel. दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आप देखते हैं एक पावरफुल एसयूवी कार जो कि सिक्स सीटर के साथ काफ़ी पावरफुल और एक नए लुक के साथ नजर आती है। ये है XL6 Maruti Suzuki की, जो कि काफ़ी बेहतरीन एसयूवी कार है। ये मार्केट के अंदर किया कैरेंस को और अपनी ही कार मारुति सुजुकी अर्टिगा को कड़ी टक्कर देती है। इसके लाइटों की बात करूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं हेलोजन लाइट दी जाती है। बाकी इसमें आपको टर्न इंडिकेटर दिया जाता है और नीचे आपको थोड़े से टर्न इंडिकेटर का जो डीआरएल्स देखने को मिलता है वो मिल जाता है। नीचे आपको फॉग लैम्प की हाउसिंग दी गई है और मोटी ब्लैक पट्टी आपको चारों तरफ गाड़ी के देखने को मिल जाएगा। लेकिन साइड प्रोफाइल गेट के नीचे देखोगे तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी सिल्वर फिनिशिंग देखने को मिलेगी। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से खूबसूरत लुक दिया गया है। ये गाड़ी देखने में जितनी खूबसूरत है उससे कई ज़्यादा ये ड्राइविंग में ये गाड़ी ज़्यादा खूबसूरत है। ओ आर वी एम के चारों तरफ आपको मैट फिनिशिंग देखने को मिलता है, ऊपर आपको बडवाइजर देखने को मिल जाता है। बाकी अगर टायर सेक्शन की बात करूँ तो इस गाड़ी के अंदर आपको 195 60 की टायर दी जाती है और आर सिक्सटीन इंच के करीब इस गाड़ी के अंदर आपको एलॉय व्हील्स देखने को मिलता है। प्लस फ्रंट की टायरों में आपको डिस्क ब्रेक दिया जाता है और रेयर के टायरों में आपको ड्रम ब्रेक दिया जाता है। तो ये गाड़ी आपको वैल्यू ऑफ मनी देखने को मिलेगी। अगर आप एक सिक्स सीटर कार की प्लानिंग कर रहे हैं तो ये काफ़ी ज़बरदस्त कार है। आप इसको अगर शोरूम में जाकर देखते हैं तो वहाँ पे काफ़ी खूबसूरत लुक में नजर आएगी और ये जब रोड पर चलती है तो एक बड़ी कार की फीलिंग आपको महसूस कराने वाली है। ऊपर आपको सिल्वर फिनिशिंग के साथ रूफ रेल दिया जाता है और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो क्रोम फिनिशिंग है ना, ये पिछले हिस्से तक आती है, जो कि देखने में काफ़ी एक अग्रेसिव लुक और काफ़ी कूल लुक में देखने में लगती है। यहाँ पे देख सकते हैं मैट फिनिशिंग का दिया गया, लेकिन पीछे के हिस्से को जो दिया गया वो आपको ब्लैक पियानो के साथ देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो डोर रखा गया, डोर का हैंडल रखा गया वो क्रोम के साथ रखा गया है और कुछ इस तरीके से ये कार काफ़ी खूबसूरत लगती है। मारुति सुजुकी की ब्लू कलर की कार वो काफ़ी खूबसूरत लुक में नजर आती है। साइड में ग्रैंड विटारा खड़ी है और ये अपने xl6 जो कि देखने में काफ़ी प्रीमियम लग रही है। इस गाड़ी के अंदर आपको ये देख सकते हैं, ये थोड़ी बहुत स्कॉर्पियो एन की याद दिलाती है इसके टेल लाइट। तो इसमें लंबी सी आपको टेल लैंप्स देखने को मिलता है, उसके साथ ही आपको टर्न इंडिकेटर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो कुछ इस तरीके से शेप में दिया गया है। ऊपर आपको स्पॉयलर्स पे ब्रेक लाइट दी जाती है, शार्क फिन एंटीना दिया जाता है इस गाड़ी के अंदर। आपको बस छोटी सी कहीं ना कहीं ये बात लगती है कि इस गाड़ी के अंदर आपको Sunroof की ऑप्शन देखने को नहीं मिलती। बाकी आपको एक वाइफर दिया जाता है और इसका जो बूट स्पेस देख रहे हैं ये थोड़ा सा ऊंचा ऊंचा नजर आ रहा है। वजह यह है कि इस गाड़ी के अंदर आपको सीएनजी किट ऑफर किया जाता है। और अगर इंजन की बात करूं तो इस गाड़ी के अंदर आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन ऑफर किया जाता है, जो कि 86 bhp के करीब पावर और 121 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है, जिसके साथ ये फोर सिलेंडर इंजन आती है। प्लस इस गाड़ी के अंदर आपको सीएनजी किट भी ऑफर किया जाता है, जिससे इसकी माइलेज आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। वहीं अगर इसके इंटीरियर में चलते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं इस गाड़ी का ORVM सेट करने के लिए आप इसके अंदर यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे ORVM के सारे कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे आपको विंडो का भी कंट्रोल देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप अपनी गाड़ी के सारे फ्यूल वगैरह चेक कर सकते हैं, स्पीड वगैरह चेक कर सकते हैं और यहाँ पे क्रूज कंट्रोल का ऑप्शन भी स्टीयरिंग के साथ दिया गया है। ये ZETA मॉडल देख रहे हैं और इसका डैशबोर्ड का डिजाइन काफ़ी बड़ा और काफ़ी कूल रखा गया है, लेकिन इसमें टच स्क्रीन डिस्प्ले आपको सेवन इंच के करीब देखने को मिलता है, जो कि थोड़ी बहुत ये गाड़ी के अंदर शोभा नहीं देती है। बाकी यहाँ पे आपको सारे कंट्रोल दिए जाते हैं, कप होल्डर दिया जाता है, यहाँ पे फोन वगैरह आप रख सकते हैं, चार्जिंग वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। हैंड ब्रेक दिया गया है और गियर नॉक यहाँ पे लेदर लैप दिया गया है और पीछे देखोगे तो यहाँ पे आपको आर्म रेस्ट दिया जाता है और उससे बड़ी बात ये है कि एडजस्टेबल आर्म रेस्ट दिया जाता है। और पीछे यहाँ पे को ड्राइवर के साइड में बैठोगे तो यहाँ पे सीट कवर जो दिया गया वो काफ़ी प्रीमियम है, काफ़ी कूल रखा गया है। यहाँ पे आपको विंडो जो कंट्रोल का दिया गया है, सिस्टम बटन दिया गया है। यहाँ पे देखोगे तो ये फिनिशिंग जो है ना, ये काफ़ी गाड़ी में एक चार चांद लगाने का काम कर रही है। काफ़ी बढ़िया प्रोफाइल इसका इंटीरियर का रखा गया। एसी वेंट देखोगे तो ये बड़ी सी एसी वेंट दी गई है, लेकिन यहाँ पे दो ही एसी वेंट दिए गए हैं, ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। बीच में जो है ब्लैंक रखा गया है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो है इसके ग्लव बॉक्स में अच्छा खासा स्पेस दिया गया है इस गाड़ी के अंदर। और ये था कुछ इसका प्रोफाइल। यहाँ पे देखोगे तो एक मिरर दिया जाता है, लेकिन वहीं अगर ड्राइवर साइड में आप देखोगे तो वहाँ पे आपको किसी तरीके का मिरर देखने को नहीं मिलता है। सन ग्लासेस होल्डर इस गाड़ी के अंदर ऑफर किया जाता है। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से सन ग्लासेस होल्डर इस गाड़ी के अंदर ऑफर किया जाता है। बाकी ऊपर देखोगे तो यहाँ पे आपको लाइट ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि हेलोजन रखा गया है इस गाड़ी के अंदर। और आप इससे ऊपर वाले वेरिएंट खरीदते हैं जब भी उसको उसमें आपको हेलोजन एलएमसी देखने को मिलेंगे। लेकिन वहीं रेयर रो में चलते हैं तो इसके अंदर आपको कैप्टन सीट ऑफर किया जाता है, कुछ इस तरीके से देख लीजिए। यहाँ पे ये वाला सीट जो है ना, ये काफ़ी आराम देता है, काफ़ी आरामदायक है। पीछे भी आपको एक लाइट दी जाती है, कुछ इस तरीके से देख रहे हैं। इसके अंदर आपको दो लाइट ऑफर किया जाता है और एसी वेंट आपको पीछे की तरफ ही आपको देखने को मिल जाता है। तो ये गाड़ी पूरी फुल्ली कूलिंग वाली रहने वाली है। इसके अंदर अगर आप बैठ के ट्रैवलिंग वगैरह करते हैं तो बिल्कुल भी आपको हरासमेंट होने वाली नहीं है, यानी आप बिल्कुल भी थकान महसूस नहीं करोगे। और काफ़ी अच्छी खासी बात यह है कि इसके अंदर आपको लेग स्पेस, हेडरूम काफ़ी अच्छा दिया गया है। पीछे का रो में भी काफ़ी अच्छा खासा हेडरेस्ट दिया गया है। तो कुल ओवरऑल ये गाड़ी आपको देखने में कैसी लगती है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और इसकी सबसे बात इंपॉर्टेंट बात प्राइस को लेकर करें तो इसकी starting price ex showroom in Delhi आपको twelve lakh fifty one thousand के करीब देखने को मिलेगा एक्स शोरूम इन दिल्ली। अगर आप इसको रोड पे लाते हो तो ये गाड़ी आपको चौदह लाख इक्यावन हज़ार या फिर पचपन हज़ार के करीब देखने को मिल जाएगा। अगर राउंड फिगर की बात करूँ तो पंद्रह पंद्रह लाख रुपए इस गाड़ी के अंदर आपको देखने को मिलेगा, यानी पंद्रह लाख रुपए देते हो तो आराम से इस गाड़ी को आप रोड पर चला पाओगे। तो आपको ये गाड़ी कैसी लगती है कमेंट में जरूर बताना और चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा लेना। और ना ही मैं आपका टाइम वेस्ट करता हूँ तो इसीलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और अपने भाई बंधुओं के साथ ये गाड़ी या फिर कोई भी गाड़ी का रिव्यू चाहिए तो हमें कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, शेयर भी जरूर करना। इसी के साथ अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू सो मच, धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी जरूर करना।